नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की Remisaf CV Tablet का उपयोग किन 번째 conditions में किया जाता है, Remisaf CV Tablet को कैसे लेना चाहिए, और Remisaf CV Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं? और यहां भी डिस्कस करेंगे कि REMICEF CV टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए Remisafir CV एक brand name है Remisafir CV tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Remisafir CV tablet के अंदर salt composition से fixin 200 mg और potassium clavulinate 125 mg होता है Remisafir CV एक antibiotic दवा है Remisafir CV tablet का उप्योग शरीव में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूडों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग दले या तवचा पर infection होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर रेमिसेफ सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्तर रेमिसेफ सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं, जिनमें आपका डॉक्तर रेमिसेफ सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रेमिसेफ सीवी टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में रेमिसेफ सीवी टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी होना, तवचा पर रैशिस होना, तवचा पर खुजरी होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स रेमिसेफ सीवी टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की रैमिसेफ सीवी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. रैमिसेफ सीवी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर बारा वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको रमिसेफ सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि रमिसेफ सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Remesafase CV tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Remesafase CV tablet को लेने की सला दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Remesafase CV tablet को लेने से Antibiotic Registence हो सकता है, और Antibiotic Registence होने पर वो Antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और Remesaf CV Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको Remesaf CV Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए Remesaf CV Tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में Remesaf CV Tablet की दोज घटानी पड़ सकती है वैसे Remesaf CV Tablet Pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुक्सान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Remesaf CV Tablet का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Remesaf CV Tablet को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Remesaf CV Tablet से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं